गाइस ऐसी अच्छी अच्छी वीडियोस देखने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, इस रेड वाले आइकन पर क्लिक करके, और साथ ही नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लेना, जिससे कि मैं जब भी वीडियोस डालूँ आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल जाए। और दोस्तों इतनी मेहनत करने के लिए वीडियो एक लाइक ज़रूर से कर देना। So hi guys, this is Shyam and you are watching Technical Shyam YouTube channel. दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कौन सा एम्पलीफायर बेस्ट है, 3055 या फिर 5200। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी से छोटी सी रिक्वेस्ट है, मैंने एक नई वेबसाइट बनाई है जिसका डोमेन नेम है इलेक्ट्रॉनिक सीखे डॉट कॉम। तो एक बार उसे ज़रूर विजिट करना, वहाँ भी आपको इलेक्ट्रॉनिक से रिलेटेड ही पोस्ट मिलेंगी। तो एक बार विजिट करके उस वेबसाइट को बताना, अगर आपको वेबसाइट के बारे में कुछ नॉलेज है तो उसके बारे में मेरे को कमेंट सेक्शन में बता देना। तो चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। सो गाइस सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ 3055 के फीचर्स के बारे में। इसके अंदर क्या-क्या फीचर्स होते हैं, ये कितने वाट आउटपुट देता है और ये कितने रुपए का आपको मिल जाएगा। दोस्तों आपको एम्पलीफायर सेलेक्ट करने से पहले अपना बजट भी देख लेना है, क्योंकि जो 5200 का एम्पलीफायर है वो 3055 से महंगा है, तो एक बार अपना बजट भी देख लेना, ठीक है। दोस्तों 3055 की जो किट है उसके अंदर हमारे 4 ट्रांजिस्टर होते हैं 3055 के, और दोस्तों किसी किसी में 5 ट्रांजिस्टर होते हैं। लेकिन दोस्तों जो एक ट्रांजिस्टर होता है वो ओनली पावर सप्लाई के लिए होता है, उसका एम्पलीफायर से कोई कनेक्शन नहीं होता, ठीक है, ना उससे वाटेज का आउटपुट बढ़ेगा और ना ही घटेगा, ठीक है। दोस्तों उसके अंदर आप बारह जीरो बारह से लेकर के अट्ठारह जीरो अट्ठारह पाँच एम्पियर तक का ट्रांसफार्मर उसके अंदर लगा सकते हो, ठीक है। अब दोस्तों मैं बताता हूँ आपको उसका वाटेज कैसे पता करना है। जैसे दोस्तों अगर आप उसमें बारह जीरो बारह का पाँच एम्पियर का ट्रांसफार्मर लगा रहे हो तो जो उसका आउटपुट होगा 12 को 5 से इंटू करोगे तो आपका साठ वोल्ट साठ वाट का आउटपुट निकलेगा, ठीक है। अगर आप अट्ठारह जीरो अट्ठारह लगाते हो तो 90 वाट का आपका आउटपुट निकलेगा। दोस्तों दोनों चैनल के मिला के 90 वाट का आउटपुट निकलेगा, मतलब एक चैनल में 45 वाट और एक चैनल में 45 वाट, ठीक है। दोस्तों इसकी प्राइस की बात करते हैं तो अगर आप ऑनलाइन जाते हो तो ये किट आपको 500 से 600 तक में मिल जाएगी, और थोड़ा और महंगा लोगे तो 700 के अंदर में मिल जाएगी, ठीक है। दोस्तों इसका ट्रांसफार्मर भी आपको लेना पड़ेगा, और दोस्तों इसका जो ट्रांसफार्मर होगा वो आपको अगर आप कॉपर में लेते हो तो वो थोड़ा महंगा मिलेगा, और आप एल्युमिनियम में लेते हो वो थोड़ा आपको सस्ता मिलेगा। दोस्तों अगर आप कॉपर का लेते हो और ओरिजिनल बोर्ड लेते हो तो महंगा तो होगा, लेकिन इसकी जो लाइफ होगी वो ज़्यादा होगी। अगर आप सस्ता बोर्ड लोगे तो वो जल्दी ख़राब हो जाएगा, ठीक है। अब दोस्तों इसमें हम बात करते हैं अब 5200 बोर्ड के बारे में। दोस्तों जो हमारा 5200 बोर्ड है इसके अंदर हमारे 4 ट्रांजिस्टर होते हैं, जिसमें से 2 ट्रांजिस्टर होता है 5200 का और दो, दो ट्रांजिस्टर होता है उन्नीस तिरालीस का। दोस्तों दोनों एक एक ट्रांजिस्टर मिल करके एक चैनल बनाते हैं, एक 5200 और एक उन्नीस तिरालीस मिलके एक चैनल का एम्पलीफाई करते हैं और दूसरे दोनों मिलके एक चैनल को एम्पलीफाई करते हैं। दोस्तों इसके अंदर एक बेस ट्रेबल का भी सर्किट मिलता है आपको। और दोस्तों आपको इसके अंदर दो जगह से पावर सप्लाई देनी होगी। एक तो आपको इसके अंदर चौबीस जीरो चौबीस से लेकर के पैंतीस जीरो पैंतीस तक का आप ट्रांसफार्मर इसमें यूज़ कर सकते हो पाँच एम्पियर का, ठीक है। उसके साथ ही दोस्तों आपको जीरो बारह का भी ट्रांसफार्मर इसमें यूज़ करना होगा इसके बेस ट्रेबल के अंदर पावर सप्लाई देने के लिए। दोस्तों इसके अंदर एक आईसी लगी होती है जो कि बेस ट्रेबल को ऑपरेट करती है, तो इसके लिए आपको अलग से पावर सप्लाई देनी होगी, या फिर आप ऐसा भी ट्रांसफार्मर ले सकते हो जिसमें जीरो बारह भी उसी के अंदर हो, ठीक है। दोस्तों अब इसके आउटपुट की बात करते हैं। अगर आप इसमें तीस जीरो पैंतीस जीरो पैंतीस देते हो, पाँच एम्पियर देते हो, तो पैंतीस को पाँच से इंटू कर देना, आपका जो वाटेज होगा वो निकल कर आ जाएगा। ऐसे ही आप किसी भी एम्पलीफायर का वाटेज निकाल सकते हो। तो चलिए दोस्तों अब इसके प्राइस के बारे में बात करते हैं। अगर आप इसे ऑनलाइन ख़रीदते हो तो इसका मैंने ऑनलाइन प्राइस देखा था पंद्रह सौ कुछ रुपये का था, ओनली किट की प्राइस है पंद्रह सौ कुछ रुपये, ठीक है। अगर आप ऑफलाइन लेते हो तो इसके अंदर आपको ऑफलाइन में आपको ये हज़ार से बारह सौ तक में मिल जाएगा ये किट, ठीक है। अब आपको ओरिजिनल लेना है तो थोड़ा महंगा मिलेगा, लेकिन आप ओरिजिनल लोगे तो उसकी जो लाइफ होगी वो ज़्यादा होगी, ठीक है। अब दोस्तों इसके अंदर ट्रांसफार्मर भी आपको हैवी वाला लगाना पड़ेगा, क्योंकि पैंतीस जीरो पैंतीस का ट्रांसफार्मर इसके अंदर लगेगा। और दोस्तों इसका जो वाटेज, मैक्सिमम वाटेज है वो ढाई सौ वाट निकल कर आता है, तो आप इसमें ढाई सौ वाट का स्पीकर लगा सकते हो। दोस्तों ढाई सौ वाट दोनों चैनल को मिला करके है, दोनों चैनल में अलग अलग आपको ढाई सौ वाट नहीं लगाना, दोनों चैनल में मिला करके ढाई सौ वाट का आप स्पीकर लगा सकते हो। तो आप डेढ़ डेढ़ सौ का ऐसे लगा सकते हो, तीन सौ वाट हो जाएगा, ठीक है। दोस्तों बात करते हैं कौन सा किट अच्छा है। दोस्तों यहाँ पे बावन सौ किट आपका ज़्यादा आउटपुट देगा, साउंड क्वालिटी अच्छी देगा, लेकिन दोस्तों जो बावन किट है वो आपको काफ़ी ज़्यादा कॉस्टली भी पड़ेगा। अगर आप अच्छा एम्पलीफायर लेना चाहते हो और आपके पास बजट है बावन सौ एम्पलीफायर लेने का, तो बावन सौ वाला एम्पलीफायर आप ले सकते हो। अगर आप तीस पचपन का एम्पलीफायर लेते हो तो वो भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। उसके ऊपर मैंने काफ़ी ज़्यादा वीडियो बना रखी है, आप उन्हें देख कर के सीख सकते हो एम्पलीफायर बनाना। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी, और वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक कर देना, और दोस्तों चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके साथ ही नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लेना। तो चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।